दिक्कत नहीं तो थोड़ा सा हाँ। तो आज हम सभी बहनों को बहुत बहुत बधाई देंगे और बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ हम सभी का आज की जो गुजिया है, आज की जो पकौड़ी है, जो भी डिश आज हम सभी लोग बनाएँगे वो राइस ब्रांड का। हमारी कंपनी इतना बढ़िया प्रोडक्ट हम सभी लोगों को दे दी है। तो हम सभी को फिर से गुड मॉर्निंग सुमन यादव और रहने वाले जौनपुर के, लेकिन हमारा जो काम क्षेत्र है वो सुल्तानपुर से है। और मैं अभी कल ही रात में आई हूँ। सोचिए कि आज हम सभी लोगों के लिए इतना अच्छा प्लेटफॉर्म हमारे फाउंडर, हम कितना भी उनको धन्यवाद करें कम है कि हम सभी लोगों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिए कि जो एक हाउस वाइफ, एक पढ़ी लिखी महिला, एक नौकरी करने वाली महिला और एक बिना पढ़े महिला भी Dxn को कर सकती है। तो आज हम सभी लोग बहुत ही सौभाग्यशाली हैं कि आज देखिए कि आज हम सभी लोग अगर Dxn हम सभी महिलाओं को नहीं मिला होता तो शायद आज हम एक घर की हाउस वाइफ बन के रह गए होते, हमारी कोई पहचान नहीं होती, हमारी कोई वैल्यू नहीं होती कि जो एक महिला चाहती है। लेकिन Dxn के हम नाव पे बैठ गए और बैठने के बाद आज देखिए कैसे हमारा वैल्यू बढ़ रहा है। सर ने बताया ना कि आज सुमन मैडम दस पाँच मिनट का समय मिला था तो बात की। ये जो बात करने का जो मुझे तरीका मिला और जो बात करने का मुझे जो हौसला मिला, ये किससे मिला? Dxn से मिला। तो जितनी भी बारी बहनें हैं ये जाने कि Dxn में एक एक महिला क्राउन एम्बेसडर बन सकती है और एक एक महिला बात करने का तरीका, हम सभी लोगों को कोई कुछ भी कहता है, देखिए हम सभी लोग हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, हमेशा, कभी निगेटिव की बातें हम सभी को पसंद भी नहीं आती है, क्योंकि हम सभी लोग Dxn के फैमिली बहुत ही अच्छी महिला, अच्छे सोच की, अच्छे संगत की, अच्छे आदत की बन चुके हैं। आज हम आप बताएँ आपको कि आज मैं अभी अभी जो लखनऊ से लौट करके मैं आपको बताना चाहूँगी कि कभी लखनऊ में हमारे रफीक सर की और प्रजीत सर की मीटिंग हुई, मुझे टिकट नहीं मिल रहे थे, हम 26 टिकट सिर्फ पाए थे, सिर्फ 26 महिलाओं को लेके गए थे और हम और टिकट चाह रहे थे, जिसमें हमारी गौरीगंज, अमेठी, बदायूं काफी टीम से लोग नया सिर्फ हम सुल्तानपुर की बात करें तो 26 महिलाओं महिलाएँ मेरे साथ गई थी। आज सोचिए Dxn नहीं मिला होता तो मैं मैं एक महिला से परिचित होती कि नहीं होती, घर में कोई नहीं जानता, जहां भी जाती कोई जानता ही नहीं कि सुमन कौन है। लेकिन इतना अच्छा लगा कि वहां बैठने की जगह नहीं थी, लखनऊ में बैठने की जगह नहीं थी, मेरी टीम गई, नीचे बैठना पड़ा। हम कहे कि सभी लोग नीचे बैठे, हमारी टीम नहीं, काफी लोग बैठे थे, लेकिन मुझे नहीं अच्छा लग रहा था कि मेरी टीम नीचे बैठी है, मैं भी नीचे बैठ रही थी, क्योंकि मुझे भी सीखना है, जमीन पे बैठ करके, कहीं भी बैठ करके मुझे सीखना है।
लेकिन सर लोगों ने नहीं बैठने दिए। सोचिए कि इतनी भीड़ थी कि बैठने के लिए लोग खड़े होकर के मीटिंग सीख रहे थे, बैठ करके ज़मीन पे मीटिंग सीख रहे थे। रफीक सर ने इतनी बढ़िया बात की, इतने सरल शब्दों में बात किया कि जो एक एक महिला आने के बाद, मैं लखनऊ से आने के बाद बता रही हूँ कि मैं सोच कर भी एक दिन घर में नहीं बैठ पाई, क्योंकि ये पावर होती है मीटिंग में जाने से। जितनी बहनें हैं हम सभी को ये बताना चाहते हैं कि सभी लोग जानिए कि आपको मीटिंग में जाने के बाद जितने लोगों को आप ले जाएँगी उतने लोग आपके हंड्रेड परसेंट हो जाएँगे। वो आपके जैसा बनने का पूरा कोशिश करेंगे, क्योंकि हम बता रहे हैं कि मैं जौनपुर, मैं वहां जो लखनऊ से आई, आने के बाद मैंने सोचा कि मैं थोड़ा होली की तैयारी कर लूं, गांव भी जाना है। मैं कल छह बजे टाइम पाई हूँ, पूरे दिन मैं मीटिंग करती रही, परसों भी मीटिंग की, नर्सों भी मीटिंग की। छह बजे मैं आई, बहुत जल्दी से बच्चों को तैयार करके फिर सर जो है कि गाड़ी स्टार्ट किए, मैं आ करके नौ बजे, नौ बज करके दस मिनट पे मैं अपने ससुराल में पहुंची हूँ। साढ़े आठ बजे अपना चैनल मैं गाड़ी में चलाते चली आऊँ। इतनी दीवानगी मुझे DXN से है कि जबकि हम चाहते कि मैं अपने फोर व्हीलर गाड़ी से हूँ, इसमें नेटवर्क का इशू हो सकता है, और मैं जहाँ हमेशा रहती हूँ वहाँ वाईफाई लगवा ली हूँ ताकि मुझे कभी DXN से कोई भी चीज की दिक्कतें ना हो। और मैं रास्ते में आ रही थी, साढ़े आठ बजे हमने चैनल को चला दिया, सभी लोग हमारे बात किए, नौ बज के दस मिनट पे मीटिंग खत्म हुई। उसके बाद मैं घर पर पहुंची और फिर देखिए सुबह भी सर बताए कि मुझे मीटिंग में सुमन निकलना है, आज की मीटिंग तुमको देना है, तो मैंने तुरंत तैयार हो गई। कोई भाई, मैं बताती हूँ ना कि मैं, मेरी पहली प्राथमिकता जो होती है वो DXN के लिए होती है। मैं अपने बच्चों को पीछे कर देती हूँ, मैं अपने हस्बैंड को पीछे कर देती हूँ, मैं अपने फैमिली को पीछे कर देती हूँ, मैं खाना भी नहीं खा पाती हूँ, चलेगा, लेकिन DXN मेरी पहली प्राथमिकता है। DXN से मुझे प्रेम हो गया है। यही रफीक सर बताए कि DXN से आपको प्रेम होना चाहिए। अगर आपको DXN से प्रेम है तो मैं आपको बताऊं कि कोई माई का लाल आपको आगे बढ़ने से रोक नहीं सकता, क्योंकि मेरे अंदर वो दीवानगी है। बताइए, हम सभी लोग इतने सौभाग्यशाली हैं, आज हम सभी लोगों के बीच में हमारे प्रोफेसर सर, हमारी रत्ना मैम, आज देखिए आज इंडिया में नहीं लाए होते तो शायद हम आप एक जो महिला, एक जो एक खास आ, आज एक जो महिलाएं हैं जो आज घर में बैठी हैं, जिसकी कोई पहचान नहीं है, आज पैसा कमा रही हैं, सपना पूरा कर रही हैं, चाहतों को पूरा कर रही हैं, आज खास बन चुकी हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारे गुरुओं ने ऐसा प्लेटफॉर्म ला करके हम लोग जो महिलाओं का एक हुनर को बढ़ाया है, महिलाओं के ताकत को पहचानने के लिए उनको बताया है कि आपके अंदर वो ताकत है, आप कर सकती हैं। तभी एक एक महिला आज जो पढ़ी नहीं है, मैं जाती हूँ अभी अपनी गौरीगंज की अमेठी की मीटिंग में गई थी, ऐसी महिलाएं कि इतनी खुशी हो रही थी कि अभी एक महीने दो महीने में आई, बताई मेरा बोनस अभी दो महीने की आई महिला उनका चौदह सौ इनकम था, दोनों पति पत्नी इतना खुश थे। हम लोगों ने उनको, दोनों लोगों को जैसे शादी होता है कि आप माला उनको पहना दीजिए, वो पहना दें, दोनों लोगों ने माला पहना, इतना खुशी दिखा कि बोले मैं DXN को हमेशा करूँगा। सोचिए कि कितनी खुशी की बात होती है, वो महिला साड़ी पहनने नहीं जानती, वो महिला स्टेज पे खड़े होने नहीं जानती, लेकिन आज DXN कितना सुनहरा अवसर हम सभी को दिया है। हम कितना भी तारीफ करें कम है। आज इतनी भी हमारी बहनें हैं, चाय लेकर के, साबुन खोल करके, बंद करके नहीं, खोल करके अपने आप को, मैं हमेशा बार बार यही कहती हूँ कि DXN का प्रोडक्ट बाद में, DXN का प्रोडक्ट पहले आप हैं। आप अपने आप को सुंदर बनाइए, आप अपने आप को किसी भी व्यक्ति के सामने बात करने से आपको कोई हिचकिचाहट ना हो, कोई भी आपसे बात करे तो आपको कॉन्फिडेंस झलकना चाहिए। कोई चाहे डॉक्टर हो, चाहे कोई इंजीनियर हो, चाहे कोई कुछ भी हो, वो आपसे बात करे तो आप उससे बात कर सकती हैं अपने प्रोडक्ट पे, अपने सिस्टम पे, अपने प्लान पे, कि ताकि वो आपसे, आप बताइए कि आप जहाँ के डॉक्टर हैं तहाँ के, लेकिन DXN की डॉक्टर मैं हूँ, DXN की मास्टर मैं हूँ। आप जब आपको नॉलेज रहेगा तब आप किसी से बेझिझक बात कर सकती हैं, आप डांट करके हटा सकती हैं। ये DXN का पावर है, ये प्रोडक्ट का पावर है। इसके लिए हमें, हम बहनों को क्या करना है कि R G G L hundred percent का खाना है, पहले मुझे खाना है, स्पाइरुलिना मुझे खाना है, चाय का पानी मुझे पीना है, टू इन वन कॉफी मुझे पीना है, हंड्रेड परसेंट इसका बेनिफिट मुझे लेना है। अगर हम इस बेनिफिट को लेते हैं तो जा करके हम फील्ड में बता सकते हैं। फील्ड में जब हम आप जाते हैं तो तमाम सावधानियां भी बरतनी पड़ती है। पहले एक ही कपड़ा हो लेकिन साफ सुथरा हो, आपका जो गले में जो आई कार्ड है उसको आप पहन के जाइए। आप अपने प्रोडक्ट को, चाय के पानी को साथ में बाटल में, ऐसे बाटल में लेके जाइए जिसमें दिखता रहे, लेके जाइए। साबुन खुला, मंजन खुला, स्पाइरुलिना, आरजीजीएल अपने पर्स में लेके जाइए। और लेके जाने के बाद मीटिंग करते समय बीस स्पाइरुलिना, तीस स्पाइरुलिना, दस आरजीजीएल आप उनके सामने खा के दिखा दीजिए। क्योंकि लोगों का सवाल आता है कि कितना खाऊं, नुकसान तो नहीं करेगा, तो वहां दिखाइए कि मैं आपके सामने, आप घर से मत खा के जाइए, वहां खा करके आप दिखाइए कि मैं यहाँ खा रही हूँ और एक दो घंटे आपके सामने मैं मीटिंग करूंगी, आप देखिएगा मैं मरती हूँ कि जीती हूँ, बेहोश होती हूँ, कैसा होती हूँ, तो उनको लगेगा। क्योंकि ये चीज हमको फील्ड में करना है, हम बंद प्रोडक्ट कभी नहीं लेके जाएं। और वहां जाने के बाद हमको ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि हम बहनों को इतनी परेशानी झेलना पड़ता है। मैं अभी जाती हूँ जब फील्ड में तो देखती हूँ कि लोग कहते हैं कि महंगा है, लोग कहते हैं कि किसी कंपनी से हैं क्या, लोग कहते हैं कि नेटवर्किंग करती हैं क्या, ये सारे सवाल हम सब लोग, सभी लोगों के सामने आता है। तो उसके लिए भी आपको क्या करना है कि आप वहाँ सबकी पहले सुन लीजिए। हम महिलाओं के पास इतने चैलेंजेज आते हैं कि आप सोच नहीं सकती, क्योंकि मैं आज भी मैं फील्ड में बनी हूँ, आज मैं होम मीटिंग करती हूँ, बड़ी मीटिंग करती हूँ, वहां भी ये बातें होती है किसी कंपनी से है क्या, आप बता दीजिए। किसी कंपनी से नहीं, क्या आप किसी कंपनी का प्रोडक्ट नहीं यूज करते? एक अगर महिला की बात करें, एक बिंदी यूज करते हैं तो वो भी एक कंपनी की होती है। सूट को पहनते हैं तो ये कंपनी की होती है, साड़ी को पहनते हैं तो ये कंपनी की होती है। तो हम बताइए, तो अगर हम DXN की कंपनी का प्रोडक्ट लिए हैं तो क्या गुनाह है? नेटवर्किंग की बात लोग करते हैं, नेटवर्किंग की हमें आपको क्या जवाब देना है कि नेटवर्किंग, नेटवर्किंग क्या? अगर हमारे दादा नहीं होते तो पापा नहीं आते, पापा नहीं होते तो हम नहीं आते, हम नहीं होते तो मेरे बच्चे नहीं होते। ये हमारे फैमिली में नेटवर्किंग है। सोचिए, बताना चाहिए। इसके लिए मुझे ऐसे मीटिंग में सीखना चाहिए कि जहां जैसी भी समस्या आए उस तरीके से उसको समझाना चाहिए कि कहाँ नेटवर्किंग नहीं है, हमारे फैमिली में नेटवर्किंग है। बच्चे होंगे, बच्चे के बच्चे होंगे, ये तो जोड़ने का काम है, रिएक्शन भी हमारा जोड़ने का काम है। वहां हमें आपको बताना होगा। साबुन को खोलिए, साबुन को लगवाइए। अभी ये भी बातें आती हैं, ये भी समस्या आती है कि आपका साबुन लगा रहे थे, अभी आपका साबुन नहीं लगा रहे थे तो मेरे चेहरे पे दाने कम थे, आपका साबुन लगाने के बाद मेरे चेहरे पे दाने हो गए, छाइयां कम थी, आपका साबुन लगाने के बाद ज्यादा छाइयां हो गई। ये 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 आपका नुकसान कर रहा है। तो ये मुझे बताना चाहिए कि हमारा जो किंग ऑफ हर्ब है, जो जड़ी बूटी का राजा है, जो गैनोडर्मा है, ये करता क्या है? ये आपके शरीर से जो भी अनावश्यक चीज है, आज के वातावरण में देखा जाए हवा शुद्ध नहीं है, पानी शुद्ध नहीं है, भोजन की बात देखिए, अभी अभी हम सब, अभी हम सब्जी लाए, दो दिन पहले लौकी की सब्जी लाए और लौकी की सब्जी हमने पकाना शुरू किया, पकाते पकाते सब्जी पकड़ ली पर पकी नहीं। सोचिए कि छोटी सी लौकी रहती है, उसमें इंजेक्शन लगा करके लोग बड़ा कर देते हैं, उस सब्जी पकी नहीं, हमारे बॉडी में जाएगी तो वो नुकसान करेगा कि नहीं करेगा? हंड्रेड परसेंट करेगा। तो इसलिए हमें आपको क्या करना है कि हमें आपको बताना है कि आज का जो भी गांव में जो खेती हो रही है वो भी बिना यूरिया, बिना डाई, बिना पोटास, बिना इंजेक्शन लगाए कोई सब्जी नहीं पैदा हो रही है। ये मेरे शरीर में जा रही है तो जाने के बाद जो शरीर की जरूरत है वो नहीं, जो गंदगी अनावश्यक चीज है वो चीज मेरे बॉडी में जा करके सर से लेकर के पैर के नाखून तक जहां भी हमारा ब्लड दौड़ रहा है सभी ब्लड में हमारे गंदगी इकट्ठा हुई है। तो ये मेरा जो गैनोडर्मा है और गैनोडर्मा से जो बना साबुन है, गैनोडर्मा से जो बना चाय है, गैनोडर्मा से जो बना काफी है। ये हमारा क्या करता है कि पैर से लेकर के सर के बाल तक जो भी हमारे अंदर अनावश्यक चीज गंदगी है, उस चीज को लैट्रिन के रास्ते, पेशाब के रास्ते, फोड़े के रास्ते, फुंसी के रास्ते, पसीने के रास्ते, बलगम के रास्ते, आंख के कीचड़ के रास्ते, दाने के रास्ते वो बाहर कर देता है। जब वो बाहर करता है तो हमारी आपकी शरीर क्या होती है, साफ हो जाती है। हमारी आपकी शरीर जिस तरीके से हम एक मकान बनवाते हैं उसकी सफाई करते हैं, जिस तरीके से हम गाड़ी की खरीदारी करते हैं उसकी सफाई करते हैं, लेकिन हमारा सबसे कीमती शरीर होता है जिससे हमारी पूरी शरीर चलती है, उस शरीर के अंदर जो जो गंदगी हो रही है वो कहाँ निकल रही है? अगर वो नहीं निकल रही है तो हम आप बीमार हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? अगर हमारी शरीर की गंदगी बाहर हो जाए तो हमारा जो हार्ट है वो अच्छा काम करेगा, हमारा जो लीवर है वो अच्छा काम करेगा, हमारी जो किडनी है वो अच्छा काम करेगा, हमारा हाथ है जो अच्छा काम करेगा, हमारी आंखें हैं अच्छा काम करेंगी, हमारा पैर जो है अच्छा काम करेगा। सोचिए खुश होंगे कि वाह, Dxn का प्रोडक्ट कितना बेहतरीन प्रोडक्ट मुझे मिला कि जो मेरे अंदर की बीमारी को निकाल करके बाहर कर दिया और मेरी हर कोशिका, हर अंग खुश हैं। ये मुझे बताना है फील्ड में। साबुन की बात मैंने बताया कि दाना और निकल गए तो क्यों निकल गया? ये गंदगी बाहर निकल रही है। आज हमारा अगर गंदगी बाहर नहीं निकलता तो आज मुझे ये दाना बड़ी बीमारी में ले जाता। अभी की बात छोड़ दीजिए, अभी कुछ साल बाद लोग जो है कि कितनी बीमारी में जाएंगे। अभी अभी इस समय देखिए, हम देख रहे हैं फील्ड में लोगों को कैंसर बहुत तेजी से बढ़ रहा है। क्या कैंसर एक दिन में आया है? कैंसर एक दिन में बहनों नहीं आया है। कैंसर एक दिन में हमारे जितने भाई हैं नहीं आया है। एक एक छोटा सा बच्चा पैदा होता है तो धीरे धीरे बड़ा होता है। छोटा सा बच्चा नर्सरी से पढ़ाई करता है तो धीरे धीरे पढ़ करके बड़ा होता है, तब जा करके नौकरी पाता है कि नहीं भी पाता है। तो वैसे ही हमारी शरीर में बीमारी एक दिन में नहीं आती है, धीरे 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 ग्रोथ करती है और ग्रोथ करते करते बहुत बड़ी बीमारी का रूप ले लेता है, जिसका नाम है बीपी, जिसका नाम है शुगर, जिसका नाम है कैंसर। तो ये सारी बीमारी से हम बच सकते हैं अगर हम गैनोडर्मा का प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट खाते हैं। तो हम सभी लोगों को जब फील्ड में मीटिंग करते हैं, हाँ हमने देखा है कि अगर हम किसी को साबुन लगाते हैं तो अगला व्यक्ति थोड़ा सा, हम महिलाओं का स्वभाव है, हम लोगों को सुंदर भी दिखना रहता है तो हम लोग थोड़ा अपनी तैयारी भी कर लेते हैं, चेहरे पे कुछ लगा लेते हैं। तो उसके लिए अगर हम किसी का फेशियल करने के लिए कहते हैं कि बहन आके आप बैठिए, हम आपको साबुन लगाते हैं, हम आपको मंजन लगाते हैं, तो वो अपना चेहरा खराब नहीं करना चाहती। कोई बहन हमारी बुरा नहीं मानिएगा, क्योंकि मैं ये फ़ील्ड में देखती आई हूँ और मैंने ये अनुभव किया कि अगर सामने वाली महिला अपना चेहरे को बिगाड़ना नहीं चाहती, क्योंकि उसको ये पता है कि मेरा जो केमिकल का सामान हमारे चेहरे पे लगा हुआ है, ये मेरी सुंदरता हट जाएगी। उसको नहीं पता है कि नेचुरल जो हमारी सुंदरता होने वाली है, वो Dxn के साबुन से होने वाली है। तो हमें आपको क्या करना है, हमें आपको उस साबुन को अपने चेहरे पे लगाना है, अपने चेहरे पे लगा के दिखाना है सामने वाले को कि आप देखिए, इसी तरीके से साबुन अगर आप अपने चेहरे पे लगाती हैं तो आपका चेहरा डेली जितना मीटिंग करेंगी, जितनी बार साबुन लगाएँगी, मत धुलिए, चेहरे पे छोड़ दीजिए, वैसे वैसे मीटिंग करते रहिए, आपका ड्राई हो जाएगा और चेहरा आपका दिन प्रतिदिन आपका चमकदार होता चला जाएगा, क्योंकि हमारा गैनोडर्मा स्किन को चमकाता है। तो आपका चेहरा भी अच्छा हो रहा है और सामने वाले प्रभावित भी हो रहे हैं देखने के बाद। तो हमें तरीका ढूंढ लेना चाहिए कि कैसे अगला व्यक्ति बात के हमारे समझेगा, कैसे अगला व्यक्ति मेरी बातों को मानेगा। ये चीज हमें समझना बहुत जरूरी है। चाय की पानी, अभी देखिए किसी को एक दिन अगर आप स्पाइरुलिना खिला दे रहे हैं, एक दिन चाय का पानी पिला दे रहे हैं, तो लोगों में इतना टॉक्सिन का लोड हो गया है कि एक गिलास पानी पीने से, दो स्पाइरुलिना खाने से, कोई बता रही कि मेरा पेट का लेटरिन बहुत ज्यादा होने लगा है, कोई बता रहे हैं कि मुझे टॉयलेट बार बार जाना पड़ रहा है, कोई बता रहे हैं कि मुझे चक्कर सा आने आ रहा है। तो आप समझिए कि कितनी बीमारी अंदर इंसानों को आकर के हो गई है कि जो छोटे से प्रोडक्ट में एक दो खुराक खाने के बाद वो गंदगी को बाहर निकालने लग रहा है। पहले हम सभी लोगों ने बहुत दिन के बाद खाया, कोई रिफ्लेक्शन ही नहीं आता था, कोई रिफ्लेक्शन ही नहीं आता था, लेकिन आज तत्काल रिफ्लेक्शन कर देता है, हमारी बॉडी रिफ्लेक्ट करती है, तुरंत गंदगी को बाहर निकालना शुरू करती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए हमें जिसको प्रोडक्ट देना है और टीम में एक एक बहन को सिखाना है कि इसके लिए आप एक लिस्ट बनाइए। अगर आप एक लिस्ट बनाती हैं और लिस्ट बनाने के बाद उसमें आप लिखिए, मैं आपको बेसिक बातें बता रही हूँ, मुझे मुझे मैं ये नहीं कहती कि मैं ईडीडी हूँ तो मैं वो बातें करूँ या मैं क्राउन एम्बेसडर बन जाऊँ तो मैं वो बातें करूँ। मैं आपको मैं कैसे बनी इतने ईडीडी मैं कैसे बनी ये मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे क्राउन एम्बेसडर हम सभी बनेंगे, ये तरीका। क्योंकि पैसा कमाना आसान है, लोग बताते हैं कि मेरा इतना इनकम आ रहा है, मेरा इतना इनकम आ रहा है, लेकिन आता कैसे है, किस तरीके से हमने काम को किया है, किस तरीके से हमने काम करते हुए झेला है, ये तरीका हम बहनों को आना चाहिए। तो मैं आपको बेसिक बातें बता रही हूँ।
कि अगर आप फील्ड में आप जा रही हैं तो आपको जो रिफ्लेक्शन कर रहा है तो प्रोडक्ट को अभी मैं बता, जब जाती हूँ तो महिला को बताती हूँ, आप खड़ी होकर के लिस्टिंग का काम करिए, एक डायरी लीजिए, आप नाम नोट करिए, आपने जिस महिला को चाय दी है, जिस महिला को साबुन दी है, उसका नाम नोट करिए। आप आइए, उनको फॉलो अप करिए, घर में आप आइए, दूसरे दिन आप उनको उनके फोन पर कॉल करिए कि आपका साबुन आपने लगाया, कैसा लगा, फायदा किया कि नहीं, ये नहीं पूछना है, क्योंकि वो अगर अभी वो नई महिला हो तुरंत बता देगी कि नहीं फायदा कर रहा है। आप पूछिए कि इसका टेस्ट कैसा लगा, साबुन लगाने के बाद आपके चेहरे पे कैसा अच्छा लग रहा है, चाय पीना आपको अच्छा लग रहा है, कैसा लग रहा है। तो आप बताएगी हो कि बहन आपकी चाय हमने पिया, आपकी चाय पीने से मुझे बार बार फ्रेश होना पड़ रहा है, आपकी चाय पीने से मुझे टॉयलेट बार बार हो रहा है, आपकी चाय पीने से मेरे शरीर में, मेरे पेट में जैसे गुम सा हो गया है, मेरा पेट और भारी हो गया है, आपकी चाय मुझे सूट नहीं कर रही है। तो आपको वहां बताने के लिए तुरंत आप बताएंगी कि नहीं, आप खुश होइए, आप अपने मार्केट की सबसे बढ़िया वाली मिठाई को बांटिए, सबसे बढ़िया वाली मिठाई को बांटिए कि आपकी गंदगी अंदर से बाहर निकल रही है, आप कैंसर से बच रहे हैं, आप बीपी से बच रहे हैं, आप शुगर से बच रहे हैं, आप बवासीर से बच रहे हैं, महिला जैसी संबंधी समस्या से बच रहे हैं। ये आप बहुत सौभाग्यशाली हैं बहन, आप इस चीज को पीना छोड़िएगा नहीं, और पीती रहिए, और पीती रहिए, बढ़ा के पीती रहिए, लेकिन मुझसे संपर्क बनाए रखिए, मुझसे संपर्क। इसके लिए मुझे छोटा छोटा बारीक बारीक काम करना पड़ेगा। और किसी के यहाँ मीटिंग करके आइए, तो अभी मैं देख पा रही हूँ, मैं अपनी टीम की बात करूं, कभी हमारी काफी ऐसी महिलाएं हैं, प्रोडक्ट तो बेच देती हैं, जा करके मीटिंग भी कर देती हैं, लेकिन फॉलो अप नहीं करती हैं। अगर फॉलो अप नहीं करती हैं तो आपका चाय बाजार जैसी चाय पी करके फेंक देंगी, आपका साबुन बाजार जैसे साबुन लगा के छोड़ देंगी, मंजन बाजार जैसे मंजन लगा के छोड़ देंगी। तो उनको हमसे संपर्क हमेशा, क्योंकि हम कहते हैं किसी को आप बताइए तो 24 से 48 घंटे के अंदर जरूर फॉलो अप कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद इंसान से बातें बाहर निकल जाती है, 24 से 48 घंटे के अंदर उनके अंदर ये बातें रहती हैं। तो इसलिए मुझे जहां भी मीटिंग करना है उनको फॉलो अप जरूर करना है। और उनकी चाय खत्म हुई, फिर आपको जब तक आप उनके यहाँ जा जाके जा जाके अपने जैसा लीडर एक व्यक्ति एक गांव में मीटिंग करिए, एक व्यक्ति को वहां का लीडर बना दीजिए। अगर वहां का लीडर आप बना दे रही हैं तो उनकी जिम्मेदारी उनको सौंप दीजिए, क्योंकि हमारा डुप्लीकेसी का काम है, हम डुप्लीकेट करते हैं, हम नकल करते हैं। इस तरीके से अगर हम, क्योंकि अगर हम ही Dxn करते रहेंगे तो हम अकेले कहाँ तक पहुंच पाएंगे।
एक एक जगह आप मीटिंग करके, जहाँ मीटिंग करके करती हैं, एक महिला को, एक भाई को वहाँ ट्रेंड कर दीजिए, वहाँ लीडर बना दीजिए, उनके पास कॉल करिए, अपलाइन के पास वो कर देगा, फिर आप उनके पास कर, कॉल करिए और करके वहाँ का हाल लेते रहिए। और एक वहाँ आपका क्या हो जाएगा, जो छह लाइन का जो हमारे सर लोगों ने बताया कि जितना भी ऑफर आता है ये छह लाइन पे चलता है, तो छह लाइन पर छह सेंटर आप बना दीजिए, छह लाइन पे छह लोगों से छह सेंटर बना दीजिए कि मैं इस दिन यहाँ आऊँगी, मैं इस दिन यहाँ आऊँगी, मैं इस दिन यहाँ आऊँगी। आप वहाँ जा करके, हाँ, एक एक बार आप जाइए, फिर वहाँ आप सिखाइए अपने लीडर छह लोगों को कि आप यहाँ एक बैनर लेकर के और अपना प्रोडक्ट लेकर के, क्योंकि अगर डॉक्टर क्लिनिक कहीं खोलता है तो हर रोज वहाँ बैठता है, समय से बैठता है, समय से बंद करता है। उसी तरीके से आप एक एक महिला अपना एक सेंटर जहाँ बनाइए, आप जब जाएँगी अपना बैनर वहाँ रखेंगी, अपने प्रोडक्ट को वहाँ रखेंगी, वो आप वहाँ डेली बैठेंगी, तो गाँव के लोग हैं उसी के इर्द गिर्द में बैठिए, तो ये महिला डेली यहाँ बैठती है, चाय का पानी ली रहती है, ऐसे क्या है, तो वहाँ लोग जान जाएँगे, तो धीरे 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 वहाँ की संख्या बढ़ जाएगी। दूसरे सेंटर पे आप चले जाइए, एक दिन उसने सोमवार को एक दिन कर दीजिए, मंगलवार को एक दिन, बुधवार को एक दिन, फिर एक दिन एक एक दिन ऐसा करिए, छह दिन के बाद सातवें दिन सभी छह लोगों के टीम को इकट्ठा करके एक जगह बात करवा लीजिए लीडर लोगों से, एक जगह बात करवा लीजिए लीडर लोगों से। देखिए संख्या संख्या बल बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है, हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। क्योंकि हमें आपको जब पढ़ना रहता है, नौकरी की तैयारी करना रहता है, तो हम सभी लोग सुबह चार बजे उठ जाते हैं और तैयारी काम करके, कितना भी महिलाओं को काम करना पड़ता है, लेकिन काम करके।
ओके, मैम का आई थिंक नेट का डिस्कनेक्शन हो गया है, नो प्रॉब्लम। तो बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को सुमन मैडम ने बताया कि किस तरह से हम लोगों को काम करना है और कैसे आगे बढ़ना है। गजब का कॉन्फिडेंस लेवल सभी लोगों के अंदर वही कॉन्फिडेंस लेवल होना चाहिए दोस्तों, जो सुमन मैडम ने हम लोगों को बताया। वेरी वेरी पावरफुल और बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छे तरीके से जो कॉन्फिडेंस, जो पावरफुल इंफॉर्मेशन सुमन मैडम के माध्यम से आ रहा है, उस चीज़ को हम और आप सभी लोगों को अपने अंदर डाल लेना है और उसी तरीके से काम करना है। एक महिला का स्पीच इतना पावरफुल, इतना दमदार, इतना बढ़िया होने के वजह से हम लोग ये जान सकते हैं कि आ, <clears throat> हम लोगों को भी इसी तरीके से पावरफुल रहने की जरूरत है। अभी तो सबसे बड़ा दिक्कत हो गया है एक चीज का, और वो चीज ये है कि हम और आप <laughs> यहाँ पे।